The Pratibha academy Bhopal की तरफ से मैं दीपक एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। पटवारी परीक्षा 10 दिसंबर की first shift के प्रश्न हमारे पास आए हैं। आइए आज इनका एनालिसिस हम लोग करते हैं। पहले जो सेक्टर हम लोग देख रहे हैं वो मध्य प्रदेश जीके पर आधारित कुछ प्रश्न हैं। स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, गांधी सागर अभ्यारण्य दो भागों में बांटने वाली कौन सी नदी है, इस बारे में बताना था। देखिए, गांधी सागर अभ्यारण्य जो है ये मंदसौर जिले में है, जिससे चंबल नदी जो है वो गांधी सागर अभ्यारण्य को दो भागों में बांटती है। <clears throat> चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला हमारा जो क्वेश्चन था वो है मध्य प्रदेश के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे। देखिए दोस्तों, last year question, last question जो प्रीवियस डे पे जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन था मुख्य मंत्री कौन थे। पहले मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल, जो प्रीवियस पेपर में पूछा था, अभी पूछा गया पहले मुख्य न्यायाधीश। तो एक बात हमें यहां ध्यान में रखनी है कि जो मध्य प्रदेश के पहले है ये बहुत बार पूछा जा रहा है। इसी दौरान देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है पहले मुख्य न्यायाधीश का मोहम्मद हिदायतुल्लाह। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, फिर से एक बार प्रीवियस में बेतवा नदी पर आधारित क्वेश्चन थे, इस बार फिर से एक क्वेश्चन आया है कि बालाघाट शहर किस नदी के किनारे स्थित है। तो बालाघाट शहर वैनगंगा नदी के किनारे स्थित है। मैं बता दूं, वैनगंगा नदी सिवनी जिले के परसवाड़ा क्षेत्र से निकलती है और ये बालाघाट शहर इसी नदी के किनारे है। आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, रानी दुर्गावती किस जिले से संबंधित रही है? रानी दुर्गावती किस जिले से संबंधित रही है? इसका आंसर है जबलपुर जिला। यहीं पर इनकी समाधि भी बनी हुई है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमें, हम, हमारे पास, मुरैना में 22 मंदिरों से संबंधित जगह का नाम बताइए। क्वेश्चन आया था कि मुरैना में 22 मंदिरों से संबंधित जगह कौन सी है। उसका आंसर है दोस्तों जलेश्वर। ये मुरैना में ही है, जो नरोरा के नाम से भी जाना जाता है, जलेश्वर। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते, आते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही इजी था, होशंगाबाद किस पर्वतमाला पर स्थित है? होशंगाबाद शहर किस पर्वतमाला पर स्थित है? इसका सही आंसर है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आया है, प्रतिभूति कागज कारखाना कहाँ है? और इसका आंसर है होशंगाबाद। देखिए इसके अलावा जो अखबारी कागज कारखाना है वो नेपानगर में है। एक ओरिएंट पेपर मिल जो है ये अमलाई में है और नोट प्रेस जो है वो देवास में है। तो आपको इन चारों को याद रख के चलना है, इनसे संबंधित क्वेश्चन हो सकता है अगले पेपरों में आ जाए। अगला क्वेश्चन एमपी के करंट अफेयर से रिलेटेड था कि दक्षिण एशिया देशों के अध्यक्ष मतलब स्पीकर का सम्मेलन 2017 का कहां हुआ?
दक्षिण एशियाई देशों के स्पीकर सम्मेलन कहाँ हुआ? ये हुआ था इंदौर शहर में आयोजित किया गया था एटीन्थ और नाइनटीन्थ फरवरी में। देखिए स्पीकर हमारे यहाँ जो है वो सुमित्रा महाजन है जो कि इंदौर की है। इसी तरीके से आप याद रख सकते हैं कि ये इंदौर से संबंधित था। चलिए अगला क्वेश्चन आया था, लोक सेवा गारंटी अधिनियम लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? देखिए इस तरीके के क्वेश्चन यदि पूछे जा रहे हैं और एमपी जीके से आधारित अगर प्रश्न है तो ज्यादातर आंसर वो यही पूछेंगे जो मध्य प्रदेश से संबंधित होगा। तो देखिए लोक सेवा गारंटी अधिनियम लागू करने वाला पहला जो राज्य है वो है मध्य प्रदेश राज्य। कुछ क्वेश्चन इसके अलावा दोस्तों विविध से आए थे, विविध पर आते हैं। विविध में जो पहला प्रश्न आया था, देखिए स्पोर्ट्स से रिलेटेड मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था और इस वीडियो में भी बता रहा हूं, काफी प्रश्न आते हैं। पहला प्रश्न आया है 2019 में राष्ट्रीय खेल कहां आयोजित किए जाएंगे? इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन था 500 रुपए के नोट पर कितनी भाषाएं हैं? 500 रुपए के नोट पर कितनी भाषाएं हैं? इसका सही आंसर है दोस्तों 17 भाषाएं हैं। हिंदी और अंग्रेजी ये दो भाषाएं अलग से लिखी हैं और 15 भाषाएं लाइन बाय लाइन लिखी हुई है, तो इसको आप खुद भी चेक कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं। गोलमठ से संबंधित प्रश्न आया था दोस्तों। गोलमठ से संबंधित जो प्रश्न है, गोलमठ जो है शंकराचार्य ने 4 गोलमठ की स्थापना की थी भारत में, उसी से संबंधित ये प्रश्न था। एग्जैक्ट प्रश्न हमारे पास नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फिर खिलाड़ी और खेल से संबंधित है कि किस पूर्व खिलाड़ी को वर्तमान में खेल मंत्री, केंद्रीय खेल मंत्री की बात कर रहे हैं, खेल, खेल मंत्री बनाया गया है। इसका सही आंसर है राज्यवर्धन सिंह राठौर। यहीं अगर दोस्तों मध्य प्रदेश की बात करें तो जो एमपी में राज्य खेल मंत्री हैं, ये मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूं, सिंधिया फैमिली में से है, जिसको आपको पता करना है कि सिंधिया फैमिली में से कौन है। ये आप लोगों के लिए थोड़ा सा पता कीजिएगा कि सिंधिया फैमिली की कौन से ऐसे पर्सन हैं जो मध्य प्रदेश राज्य खेल विभाग के प्रमुख हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग इसके आगे के नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उस पर आते हैं। देखिए लास्ट 9 तारीख के जो पेपर में आया था वो भी दिनांक अर्थात डे पर क्वेश्चन आया था, और आज के पेपर में भी हम लोग जो एनालिसिस दे रहे हैं इसमें भी पेपर डे पे आया है। डे पर देखते हैं क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। देखिए प्रीवियस, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया है, गुप्त वंश के संस्थापक, गुप्त वंश के संस्थापक कौन है? गुप्त वंश के संस्थापक है श्रीगुप्त।
अगला क्वेश्चन था, चमेरा बाँध किस नदी पर स्थित है? चमेरा बाँध किस नदी पर है? ये रावी नदी पर है। तो आपको बाँध और नदी से संबंधित दो से तीन प्रश्न आ रहे हैं, तो इसको अच्छे से एनालिसिस करके चलना है। अगला क्वेश्चन था, कल्पना चावला जो कि यूएसए में रहती थी और भारतीय मूल की महिला थी, कल्पना चावला अंतरिक्ष में कौन से यान से गई थी? कल्पना चावला अंतरिक्ष में कौन से यान से गई थी? वो गई थी दोस्तों कोलंबिया नामक से, 2002 की बात चल रही है ये। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल संग्रहालय, राष्ट्रीय खेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय खेल संग्रहालय दोस्तों नई दिल्ली में स्थित है। और यहीं अगर हम बात करें राज्य खेल संग्रहालय की, अगर राज्य खेल संग्रहालय होगा ये, तो राज्य की बात करें तो वो भोपाल में टीटी नगर स्टेडियम जो होता है, तात्या टोपे स्टेडियम, वहाँ उसका आंसर होगा राज्य खेल संग्रहालय का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस पर आधारित क्वेश्चन आया था दोस्तों, वो है 11 जुलाई से संबंधित। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे के क्वेश्चंस पर आते हैं। आगे जो क्वेश्चन है मैं उस बारे में बात कर रहा हूं, सेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, पंचायती राज और ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर। आइए देखते हैं पंचायती राज और ग्रामीण अर्थव्यवस्था के क्वेश्चन। पंचायत का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पंचायत का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इसका सही आंसर है पांच वर्ष का इसका कार्यकाल होता है। अगला जो क्वेश्चन हमारे पास है वो आया था, पंचायत में तकनीकी सहायता समूह का कार्य क्या होता है? तकनीकी सहायता समूह का कार्य क्या होता है? तकनीकी सहायता समूह का कार्य दोस्तों जो होता है, इसका उत्तर है कि जो टेक्निकल, टेक्निकल हेल्प मतलब तकनीकी सहायता प्रदान करना। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन जो था वो है बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश किस से संबंधित थी? देखिए ऑप्शन में वहाँ पर स्पेशली दिया गया था कि बलवंत राय मेहता समिति त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था पर आधारित है, मतलब उन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को की सिफारिश की थी। तो इसका सही आंसर त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है। जितनी भी समितियाँ है, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, सिंघवी समिति, सारी समितियों ने क्या-क्या सिफारिशें दी हैं इसको एक बार आप अच्छे से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा समिति पर ही आधारित है। अगला क्वेश्चन है, अशोक मेहता समिति किस सरकार के कार्यकाल में बनी? अशोक मेहता समिति के बारे में मैं बता दूँ, अशोक मेहता समिति 1977, दिसंबर 1977 की बात चल रही है, जब जनता पार्टी की सरकार थी। जनता पार्टी की सरकार में तब मोरारजी देसाई की सरकार रही है। तो अशोक मेहता समिति किसके इसमें आई है? जनता पार्टी सरकार में। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग ध्यान देते हैं। वो क्वेश्चन है, जनपद पंचायत के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन होते हैं? जनपद पंचायत के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ये होते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, सीईओ। ये क्लास टू लेवल का ऑफिसर होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। चलिए अगली बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़े क्षेत्र पर लगाए जाने वाली फसल कौन सी है? सबसे बड़े क्षेत्र में लगाए जाने वाली फसल की बात कर रहे हैं, उत्पादन की नहीं, इसीलिए इसका आंसर होगा धान अर्थात चावल की खेती। यहीं अगर हम प्रोडक्शन की बात करते तो आंसर गेहूँ हो सकता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व बैंक के अनुसार भारत में प्रति व्यक्ति आय कितनी है? देखिए दोस्तों, इसका एग्जैक्टली ऑप्शन और आंसर क्या था ये मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, पर आप लोगों को इसको सर्च करना है कि विश्व बैंक के अनुसार भारत में अभी प्रति व्यक्ति आय वर्तमान में कितनी चल रही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन था कि मनरेगा में महिलाओं का कितना प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? मनरेगा में महिलाओं को कितना प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? इसका सही आंसर है दोस्तों 33%। कुछ लोगों ने 50% भी लगाकर आए हैं। मैं आप लोगों को बता दूं जो 50% है, 50% ये हमारे पंचायत में महिलाओं को दिया गया है, जो कि एमपी में दिया गया है, तो इसका सही आंसर 33% ही है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न था, न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्णय कौन करता है? कि न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होगा? देखिए न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित एक प्रश्न मैं आपको बता दे रहा हूं, हो सकता है आने वाले एग्जामों में आ जाए कि न्यूनतम समर्थन मूल्य कितनी खाद्य फसलों पर लगाया जाता है, ये आपको ढूंढना है और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है कृषि लागत और मूल्य आयोग, कृषि लागत और मूल्य आयोग डिसाइड करता है कि किसी भी खाद्य फसल का न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे का जो प्रश्न है वो है, गेहूं के साथ कौन सी फसल बोई जाती है? गेहूं के साथ मिश्रित फसल कौन सी होगी? देखिए मिश्रित फसल या कौन सी फसल बोई जाती है, इसका एक आंसर है सरसों। बाकी ऑप्शन में कुछ दोस्तों ने बताया है हमें कि चना भी एक ऑप्शन में था, तो वैसे इसका जो सही आंसर होगा वो गेहूं के साथ सरसों की खेती होती है, क्योंकि सरसों के पेड़ की हाइट थोड़ी सी, पौधे की हाइट थोड़ी ज्यादा होती है, इसीलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना के तहत, देखिए ये ये प्रीवियस क्वेश्चन भी आया था प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना को बनाने वाली कंपनी कि कौन बीमा देती है, और इस बार आया है कि तहत प्रधानमंत्री कृषि बीमा योजना के तहत किसानों को कितना प्रतिशत प्रीमियम, कितना प्रतिशत प्रीमियम भरना पड़ता है। प्रीमियम की बात करें तो खरीफ की फसल में दो प्रतिशत का प्रीमियम भरना पड़ेगा, रबी की फसल में 1.5 परसेंट का और बागवानी में पांच प्रतिशत का प्रीमियम आपको भरना पड़ेगा। ये क्वेश्चन आया है तो इसी से संबंधित आगे भी थोड़ा सा और डिटेल पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था का प्राथमिक स्तर बताइए। अर्थव्यवस्था का जो प्राथमिक स्तर होता है दोस्तों वो होता है कृषि। अर्थव्यवस्था का प्राथमिक स्तर होता है कृषि। यही अगर आंसर आएगा अर्थव्यवस्था का द्वितीयक स्तर क्या होता है, सेकेंडरी स्टेज, तो आंसर होगा उद्योग। तो थोड़ा आप अर्थव्यवस्था के प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक स्तर को देख लीजिएगा। अगला प्रश्न हमारे पास था 2015 में भारत का मानव विकास सूचकांक क्या रहा है। 2015 में भारत का मानव विकास सूचकांक, जो कोई आंसर है 130, 130 नंबर पे है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, राष्ट्रीय खेल संग्रहालय। देखिए ये क्वेश्चन हमने फिर से रिपीट कर दिया है, मैं फिर भी बता दूं, राष्ट्रीय खेल संग्रहालय जो कि है नई दिल्ली में आयोजित है। चलिए अगले प्रश्न पर हम लोग आते हैं। हिंदी से आधारित प्रश्न के पहले एक प्रश्न और मेरे पास आ जाता है। एक प्रश्न और है कि विज्ञान की वह शाखा जो मृदा और फसल से संबंधित है, विज्ञान की वह शाखा जो मृदा और फसल से संबंधित है, इसका सही आंसर है दोस्तों एग्रोनॉमी। तो सारी की सारी जो विज्ञान की शाखाएं हैं आप उसको।